आज की वीडियो एकदम बजट फोन की तरफ जहीं दोस्तों क्या हाल है तो यह है मेरे पास मोट डोला की तरफ से मोटो जी जी जीरो फॉर नाम में रिस्पेक्ट लेकर गूंब रहा है दोस्तों यह जी जी फोर ग्यान तरफी तो फोन की बात करते है लेकिन प्राइस से शु कोफर है एक्षेंपल 4G RAM 64 GB 6249 का पढ़ सकता है लेकिन उसके लिए कंडिशन है एक्स्ट्रा 750 रूपीज का एक्स्चेंज में एड़न हो जाएगा लेकिन एक्स्चेंज वालों के लिए अन्बोक्स कर लिए जाए फॉन मोट्रोला स्टाइल आप जानते ही हो यह बैक कवर पहले से लगा कर देते हैं यह आपको मैसेज देते हैं दोस्तों कि आप लगाईए खेर साथ में यहां हमें यूजर मैनुवल 10 वोट का एक स्टेंडर्ड चार्जर है हलागी फोन 15 वोट तक सपोर्ट कर सकता है यह मेरे पा इसके साथ से जो फोन का डिजाइन है काफी अट्रेक्टिव लग लगा है ओ मैट फिनिश के साथ आते हैं जो कैमरा डिजाइन बगार मुझे अच्छा लगा आपको कैसा लगा को में बताना इंफेक्ट फ्रंट में भी पंचोल दिया हुआ अभी डिस्प्ले की बात अगर फोन की सबसे फ़ले ऊपर यहां पर 3.5 जैक है सेकेंटी नोस केंसिलेशन माइक नहीं दिया हुआ है वैसे इस रेट में काफी फोन में नहीं होता लेकिन लेकिन लेफ्ट साइड में यहां पर ट्रिपल स्लोट है तो दो सी में एक मेमरी काड और नीचे की तरफ यहा से डूल बैंड वाइफाई मिल जाएगा FM रेडियो दिया हुआ है आपको यह फोन लगाना पड़ेगा 4G प्लस आपको नहीं मिलेगा इस रेट में वैसे मिलता भी नहीं है लेकिन वोल्टी 4G शो कर रहा है और यह एक 4G फोन है 5G फोन नहीं है यह काफी बजेट में भी है तो अब यह अगर 7-8,000 रुपे से नीचे 4G फोन लिया जा सकता है इससे उपर अगर आप जाते तो भाई 5G फोन देखना चाहिए और मैंने संसर चेक किया तो यहाँ पर जायरो कमपास नहीं मिलता लेकिन एक्सलर मिलता है तो यहाँ पर थोड़ी कोस्ट कटिंग की गई ह बागी ऑटो ब्राइटनेस वगरा मिल जाएगा और साथ में यह फोन IP 52 स्प्लैस रिजिस्टेंस के साथ आता है और सेम टाइम अगर बात करें जो डिस्प्लेय यह मुझे अच्छा लगा कि बजट प्राइज है बट यहाँ पर आपको पंचोल मिल जाता है और 6.6 इंच की यह एक एच्डी प्लस डिस्प्लेय है फुल एच्डी नहीं है रिफ्रेश यहाँ पर आपको 90 हर्स मिलता है 537 डिस्प्लेय ब्राइटनेस के साथ आता है इंडोर में डिस्प्लेय ब्राइट फील होती है जैसे मैं यहाँ यूज कर रहा हूं तो यह सच कोई दिक्कत नहीं है आउट्डोर में अगर आप जाते हो तो भी डिस्प्लेय वीजिबल है डायेक्ट सनलाइट में जाते है वहाँ थोड़ा कम फील होता है बाइदेवे डिस्प्लेय प्रोटेक्शन यहाँ पर पंडा ग्लास है और बात करें अगर यहाँ पे पर्फोर्मेंस पार्ट की मतल लगी और मैंने स्टोरेज टेस्ट भी किया तो यह अगर सॉफ्ट्रे की बात करें तो यहाँ पर यह अच्छी बात लगी लेटेस्ट एंडोट 14 मिलता है और यहाँ पे एक चीज़ कर देता हो इस फोन को फ्यूचर में Android वर्जन नहीं लेकिन जो सिक्योर्टी अप्डेट होता है ना वो दो साल तक मिलेगा बाइद अगर आपके मन में आ रहा है फर्स्ट टाइम सेट अप करते हैं तो यह वाला थोड़ा यूज किया गया है यह फर्स्ट टाइम सेट अप है इसमें देख सकते हैं ज्यादा नहीं थोड़ी बहुत एक्स्ट अप्लिकेशन जैसे क यह वाली गेम जैसे कि कोटेग अप्लिकेशन अंस्टॉल हो जाएगा और यहां पर कुछ यह शॉपिंग फॉलडर एंटर्टेंवन फॉलडर बन जाते हैं आप इनको न मत इंस्टॉल करिएगा और यहां से रिमूफ कर दीजिएगा मैंने अंतुतु भी वैसे चेक कर लि पर डिपार्टमन की तो यहां पर आपको दो कैमरे दिख रहे हैं बड़ एक चुल में एक एक फ्लैश है 16 मेगा पिक्सल का में कैमरा है 5 मेगा पिक्सल की सेलफी है टैने टीपी 30fps तक आप वीडियो शूट कर सकते हो और सेलफी में भी आपको टैने टीपी वीडियो इडिशन में यह आप देख सकते हो याद रखिएगा जिस प्राइस पॉइंट पर आता आप इस प्राइस पॉइंट में आपको ठीक ठाक फोटो निकाल के देदेगा फोटो स्टोड़ी कॉन ट्रास्टी साइड है बाकि आप इस रेट में आप हाई डैनमिक रेंज यह सब बैलन्स करते हैं फोन नहीं मिलते हैं तो आपका काम चल जाता है कुछ उस टाइप की फोटो जाती है दिफरेंट दिफरेंट फोटो देश तो यह कुछ सेल्फी सेंपल भी मैंने लिया है तो आपको अंदाजा लग जाएगा तो यह था मोटरोला जी जिरो फो यह चीज़ आपको बता दिया मुझे पर्सिनली डिजाइन अच्छा लगा बैटरी भी ठीक है 5000 अमेज बैटरी है डे टो डे लाइफ में परफोर्मेंस भी आपको ठीक निकाल के दे देता है आपको कैसा लगा यह वीडियो वीडियो फ़संद दा तो लाइक से सब्सक्राइब करिए म मिलता आपसे अगली वीडियो में